Hello dear students, आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है एटॉमिक स्ट्रक्चर का। इसमें बेस्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चन और थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते ही आते। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। आइंस्टीन। आइंस्टीन आपका टॉपिक नहीं है, आइंस्टीन साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है। और जिन्होंने किसके बारे में अपने व्यू दिए, लाइट के बारे में दिए, और उन्होंने और भी इक्वेशंस दिए हैं, ठीक है। बट हमको यहाँ पर जो समझना है बहुत छोटी सी चीज़, हमको जिस टॉपिक पे आना है उसके लिए आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो आइंस्टीन के जो थॉट थे वो लाइट के लिए क्या थे, हमको ये देखना। तो उन्होंने क्या कहा कि लाइट क्या है। So according to Einstein light is what, light is in, light is in a form of wave, ठीक है। उनके अनुसार लाइट क्या है, एक वेव के फॉर्म में है। तो मतलब कि जो लाइट है वो कैसा नेचर शो करती है, वेव नेचर शो करती है, ठीक है। और उन्होंने ये कहा कि सिर्फ वेव नहीं शो करती है, वो पार्टिकल नेचर भी शो करती है। तो इसका मतलब लाइट में दोनों नेचर हैं, वेव नेचर भी है और पार्टिकल नेचर भी है, ठीक है। इस क्योंकि अब लाइट में वेव नेचर और पार्टिकल नेचर दोनों हैं, तो उन्होंने कहा ये कैसा, किस टाइप का कैरेक्टर है, डुअल कैरेक्टर। डुअल मतलब दो, ठीक है। तो लाइट कैसा कैरेक्टर शो करती है, डुअल कैरेक्टर शो करती है, ठीक है। ये चीज़ को अब अपने ध्यान में रखिए क्योंकि इसी को अब हमको कंसिडर करते हुए आगे बढ़ना है। आपका टॉपिक है डी ब्रॉगली, ठीक है। डी ब्रॉगली इक्वेशन है आपकी एनसीईआरटी बुक में। तो डी ब्रॉगली का थॉट क्या था अब हम आगे समझेंगे। तो डी ब्रॉगली ने 1924 में अपना व्यू दिया कि all microscopic material particle etcetera have also dual character. देखो डी ब्रॉगली के पहले अपन ने जितने भी थियोरी अभी तक पढ़ते आए हैं, चाहे आप थॉम्सन की थियोरी पढ़ी है, आप रदरफोर्ड पढ़ो, आप बोहर्स एटॉमिक मॉडल पढ़ो, आप सब सब चीज़ पढ़ो, कहीं पर भी ये बात नहीं हुई थी कि जो इलेक्ट्रॉन है ये जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल हैं वो डुअल कैरेक्टर शो करते हैं, ठीक है। डी ब्रॉगली जब आए तो उन्होंने ये कह दिया कि जितने भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल होते हैं वो क्या होते हैं, डुअल कैरेक्टर शो करते हैं। मतलब उनमें दो तरीके की प्रॉपर्टी होती है। कौन सी दो तरीके की प्रॉपर्टी? एक होती है वेव लाइक प्रॉपर्टी और दूसरी होती है पार्टिकल लाइक प्रॉपर्टी, इसीलिए इसको डुअल बोला है। डुअल मतलब दो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो क्योंकि इनमें दोनों प्रॉपर्टी है तो it can behave as particle as well as wave, right. Now an electron which has been regarded as a particle also behave like a wave. अब उन्होंने कहा भाई जब सारे microscopic particle dual character show करते हैं तो इलेक्ट्रॉन पीछे क्यों रहेगा? इसका मतलब ये हुआ कि डी ब्रॉगली के अनुसार कि जो इलेक्ट्रॉन है वो भी कैसा है, कैसा पार्टिकल है, डुअल कैरेक्टर शो करने वाला पार्टिकल है, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक, एक ऐसा माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जो कि डुअल कैरेक्टर को शो करता है। तो आप सीधा सा बोल सकते हो अगर आपसे कोई, so according to de Broglie all material particle in motion possesses wave characteristic. तो उनका कहना क्या था कि जितने भी मटेरियल पार्टिकल हैं जब वो मोशन में रहते हैं तो वो वेव कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं, ठीक है। मटेरियल पार्टिकल में यहाँ पर कौन सा टर्म आ जा रहा है, डी ब्रॉगली ने किसके बारे में स्पेशली कहाँ पर फोकस किया था, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के ऊपर, ठीक है। तो उनका कहना था जो इलेक्ट्रॉन है भाई, इलेक्ट्रॉन में क्या है, वेव नेचर भी है और इलेक्ट्रॉन में क्या है, पार्टिकल नेचर भी है, दोनों टाइप का है ये, दो मुँहा सांप, ठीक है। तो electron is both wave and particle. अब क्योंकि वो वेव है तो उसमें wavelength होगी, अब वो पार्टिकल है तो उसके पास मास होगा, velocity होगी। पार्टिकल का मतलब ही क्या होता है, उसका कुछ ना कुछ मास होगा, कोई ना कुछ उसकी velocity होगी। तो इन्हीं दो कारणों के वजह से इसको बोल दिया गया कि भाई तुम डुअल नेचर हो। तो electron can also be considered as dual nature, right. अब क्या इक्वेशन दे दिया उन्होंने, उन्होंने इक्वेशन दिया कि जब भाई वेव को आप लेमडा से मेजर कर रहे हो, wavelength के टर्म में ले रहे हो और पार्टिकल को मास और velocity के टर्म में ले रहे हो, तो इक्वेशन बन गया। उन्होंने क्या बना दिया, lambda is equals to h upon m v और h upon p. M V क्या होता है, मास इंटू velocity, किसका फॉर्मूला है, momentum का, ठीक। तो ये जो फॉर्मूला था ये मैक्स प्लैंक का भी इक्वेशन था, मैक्स प्लैंक के इक्वेशन को ही आगे बढ़ाया उन्होंने। बस इतनी सी बात है कि उन्होंने इलेक्ट्रॉन की बात नहीं की थी, डी ब्रॉगली ने इलेक्ट्रॉन की बात कर दी कि इलेक्ट्रॉन भी वेव नेचर शो करता है। ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे कि नहीं इलेक्ट्रॉन नहीं करता बाकी सब करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन भी करता है, right. De Broglie's prediction was confirmed experimentally when it was found that electron beam undergoes diffraction. भैया साइंस की बात है, साइंस में ऐसा नहीं होता कि बाजू वाली आंटी ने बोल दिया कि ऐसा ऐसा है तो हमने मान लिया, ठीक है, हम यहाँ गए थे उसने बोल दिए तो हमने मान लिया। तो यहाँ पे मान्यताओं पे बात नहीं होती, everything depends upon the practical performed by the scientist. So de Broglie prediction was confirmed experimentally when it was found that electron beam undergo diffraction. तो भाई यहाँ पर बहुत सीधी सादी बात होती है साइंस में। साइंस में कोई ऐसी बात नहीं होती है कि आपके ताऊजी ने बोला था तो हमने मान लिया, ऐसा नहीं होता है। आप जो भी कह रहे हैं, आप जो भी बात बोल रहे हैं, उसका आपके पास प्रैक्टिकल एविडेंस होना चाहिए। तो डी ब्रॉगली ने जो भी कहा था कि इलेक्ट्रॉन के पास डुअल नेचर है, वेव और पार्टिकल नेचर है, ये बात को क्या है, ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव कर दिया गया, ठीक। और जिस एक्सपेरिमेंट के थ्रू इस बात को प्रूव किया गया, उस इस एक्सपेरिमेंट को बोलते हैं डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन की जो प्रॉपर्टी है सिर्फ वही शो करते हैं जिनमें वेव नेचर होता है। अगर वेव नेचर नहीं है तो डिफ्रैक्शन की प्रॉपर्टी शो ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट था डी ब्रॉगली का, इनका साथ देते हुए डेविस डेविसन और जर्मर ने ये प्रूव कर दिया कि whatever he said is absolutely correct. That is this experiment experiment was proved by Davisson and Germer's experiment, जिसको हम डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। उन्होंने प्रूव कर दिया, हाँ भाई बिल्कुल सही है तुम, ठीक, कोई गलत बात नहीं कही तुमने, हाँ इलेक्ट्रॉन में डुअल प्रॉपर्टी होती है। इसी एक्सपेरिमेंट के बाद फिर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बना, तो ये बहुत एक बड़ा एक्सपेरिमेंट है और एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। Now the very simple and important equation given by de Broglie which was actually, so finally the de Broglie's equation which we have studied right now, lambda is equals to h upon m v, यही पढ़ते हैं आ रहे हैं, ठीक है। मैक्स प्लैंक का भी यही कहना था, यही होता है wavelength is equals to H upon M V, M V क्या है आपका, momentum है, मास इंटू velocity. तो लेमडा wavelength हो गया, we is the velocity, सब दिया है किसको किसमें मेजर किया जाता है, ठीक है। M is the mass and H is the Planck's constant. Planck's constant के बारे में आप एटॉमिक स्पेक्ट्रा जब हमने पढ़ना शुरू किया था तब से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। Ten to the power minus thirty four joule second इसकी यूनिट है। अब ये पूरी बात जो मैं आपसे कह रही हूँ, इस बात को हम क्लियरली समझते हैं, कैसे हमको समझ में आएगा। ये जो De Broglie का, का इक्वेशन था, ये इक्वेशन नहीं बोलना चाहिए, जो De Broglie hypothesis आया, इसमें बोल दिया भाई कि माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के लिए, ठीक है, माइक्रोस्कोपिक के लिए है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के लिए है, इसका मतलब मैक्रो में ही काम करेगा नहीं। तो हम कंसिडर करते हैं एग्जाम्पल जिससे हमको क्लियर हो जाएगा। मान लो एक लार्ज मास है हमारे पास और एक स्मॉल मास है, तो अब हमको ये बताना है, हमको ये देखना है कि क्यों De Broglie ने ऐसा क्यों कहा कि लार्ज मास के लिए एप्लीकेबल नहीं है, या ये वो ये ही क्यों कह रहे हैं सिर्फ कि वो स्मॉल मासेस के लिए ही है जिनका मास बहुत कम है और जो कि क्या शो करते हैं, वेव नेचर शो करते हैं और जो मोशन में रहते हैं, ठीक। ऐसा क्यों हो, क्यों बात हुई उन्होंने, तो देखते हैं अपन। सो, यहाँ पे क्वेश्चन है, what will be the wavelength of a ball of a mass 0.1 kg moving with the velocity of 10 to the moving with the velocity of 10 metre second inverse. इसको आप कैलकुलेट करके देखो। पहले अपन देखते हैं कि wavelength कितनी आ रही है, ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे देखो मास दिया हुआ है, मास कितना दिया है 0.1 kg, राइट। या तो आप इसको क्या लिख सकते हो, 100 ग्राम्स, ठीक। अब देखिए velocity कितना दिया है, velocity दी है 10 metre second inverse. De Broglie का फॉर्मूला लगाना है क्योंकि यहाँ पे दिया ही है भाई, आपको wavelength निकालना है। तो लेमडा इज इक्वल्स टू हो जाएगा एच अपॉन एम वी। यहाँ तक भी करोगे तो आपको पता है नंबर मिलेंगे, ऐसे नहीं कि ज़ीरो दे देंगे। तो आप लिखा करो, गिवन कंडीशन लिखो, फॉर्मूलाज लिखो, ये सब आप जब पढ़ते रहेंगे तब आपके दिमाग में आ जाएगा, ठीक है। तो हमने फॉर्मूला लगा दिया, हमको पता है एच की वैल्यू क्या होती है, six point six into ten to the power minus thirty four joule second, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद हमने नीचे क्या लगा दी वैल्यू, मास क्या दिया है हमने यहाँ पे ले लिए सौ, हंड्रेड, ठीक है, इंटू टेन, ठीक हो गया। यहाँ पे हंड्रेड ग्राम हो गया, यहाँ पे टेन मीटर सेकेंड इनवर्स हो गया। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर लगभग जो है six point six into ten to the power minus thirty four ही आएगा, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखिए कि ये जो आंसर आपके पास आ रहा है, किस पे फोकस करना है आपको, ten to the power minus thirty four पे फोकस करो। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ten to the power minus thirty four आएगा। यहाँ पर कितना है, ten to the power minus thirty four, मतलब आप समझ रहे हो कितना छोटा है, कितना छोटा है।
मतलब कि सीधी सी बात यह है कि जो लार्ज मास होगा, जो ऑब्जेक्ट बड़ा होगा, जिसको आप अपनी आंखों से देख सकते हो साक्षात, जैसे ये बॉल, यहाँ पे बॉल का एग्जाम्पल दिया है, उस बॉल का जो wavelength है भाई कितनी छोटी है भाई, ten to the power minus thirty four times, बहुत ही ज़्यादा छोटी है, सीधी सी बात है। अब अगर हम इसको देखें, स्मॉल मास की बात करें तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया था mass of an electron is nine point one into ten to the minus thirty one K G and the velocity is two point one six metre second inverse, calculate its wavelength. अगर हम इसकी wavelength निकालें, ठीक है, डायरेक्टली वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है, मान लो यहाँ पे अपन वैल्यू पुट कर दी तो ये हो गया सिक्स पॉइंट सिक्स, आपको लिखना है लेकिन into ten to the power minus thirty four, नीचे हो गया क्या लिखना भाई, मास एम इंटू वी, देखते रहना भाई, गलत भी लिख सकते हैं कहीं पे धोखे से, ठीक है, keep on checking. So nine point one into ten to the power minus thirty one और velocity हो गई टू पॉइंट वन सिक्स, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करने के बाद आपका लगभग लगभग आंसर जो है वो कितना आना चाहिए भाई। अपन फोकस अपन किस पे बात करते हैं, आप इसको और इसको कैलकुलेट करेंगे, इसको छोड़िए, इस पे ध्यान दो आप, ठीक है, ten to the power minus thirty four, ठीक है, तो ये हो गया नाइन पॉइंट वन इंटू ये जो ten to the power minus thirty one लिखी थी, अब ये ऊपर चले जाएगा टू पॉइंट वन सिक्स, ये ऊपर चला गया तो अभी नीचे तो माइनस में था, ऊपर जाके प्लस में हो जाएगा, तो ये हो गया ten to the power thirty one, तो मतलब टेन के पावर में कितना आ गया, तो टेन के पावर में कितना आ गया माइनस थ्री। अब देखो ये है ten to the power minus three और ये है ten to the power minus thirty four. अब इन दोनों को अगर आप कंपेयर करो, मतलब मैं यहीं लिख दे रही हूँ, अगर आपसे कोई पूछे कि ten to the power minus thirty four में से और ten to the power minus three में से छोटा कौन सा है, wavelength किसकी कम है, इन दोनों में से सबसे छोटी wavelength किसकी है, तो सबसे छोटी wavelength है इसकी, माइनस थर्टी फोर टाइम्स यार, it's very small, so it's can not be calculated. इसका आप wavelength और इसका वेव नेचर आप कैलकुलेट ही नहीं कर सकते। क्यों नहीं वेव नेचर कैलकुलेट कर सकते? क्योंकि इसके wavelength की वैल्यू बहुत ही छोटी आई, माइनस थर्टी फोर टाइम्स, मतलब थर्टी फोर ज़ीरो लगाओगे आप, इतनी छोटी, ठीक है। किसके कंपैरिजन में? स्मॉल मास के कंपैरिजन। स्मॉल मास के कंपैरिजन जो, जो स्मॉल मास है वो क्या करेगा, वेव नेचर शो करेगा, राइट। तो यही De Broglie का कॉन्सेप्ट था कि all microscopic particle show dual characteristic, मतलब कि स्मॉल मास वाला जो होगा वो क्या दिखाएगा आपको, वो दोनों चीज़ें शो करेगा। क्या क्या शो करेगा, वो मास सॉरी वो वेव नेचर भी शो करेगा और वो क्या शो करेगा, पार्टिकल नेचर भी शो करेगा। अब हम दूसरे एक महान व्यक्ति के बारे में बात करते हैं, ठीक है, De Broglie के दोस्त Heisenberg uncertainty principle, this is also very important. Heisenberg uncertainty principle जो है आपकी डेली लाइफ में फॉलो होता है। आप सब जानते हैं एक चीज़ कि आपको लोगों को ऐसा लगता है या हमें ऐसा लगता है कभी भी कि हम जो सोचते हैं वही होता है, या हमने जो डिसाइड कर ली, टारगेट कर लिए वही होता जाता है। ऐसा नहीं है। Life is all uncertain, you can not predict. ठीक है, हम सोचते कुछ है, हो कुछ और जाता है कभी कभी। ठीक है, तो इट इज़ ऑल अनसर्टेन। तो यही अनसर्टेनिटी के बारे में क्या कहा हाइजेनबर्ग ने? It is not possible to measure simultaneously both the position and momentum of a microscopic particle with absolute accuracy. उन्होंने सीधी सी बात कह दी भाई कि एक ही समय में आप अगर सोचो कि मैं position को भी फाइंड आउट कर लूँ और अगर मैं momentum को भी फाइंड आउट कर लूँ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के, वो भी जो कि मोशन में है, तो ये संभव नहीं है। एक ही टाइम पे आप ये सोचो कि जैसे मान लो ये गाड़ी है, कार है आपकी, कितनी बेहुदा कार बन रही है, सोचो मार्केट में आ जाए तो चले ना, कार है पर ये, ठीक है, कार है भाई, ठीक है, धुआँ निकल रहा है मतलब चल रही है, ठीक। तो एक कार है जो चल रही है, मोशन में है, ठीक है, ये मोशन में है। तो मोशन में चलती हुई कार में या मतलब चलती हुई कार का आप सोचो कि मैं इसका position भी बता दूं कहाँ पर है ये, तो मैं चला कैसे पाऊँगा, ठीक है, और मैं इसका मास भी बता दूं, मैं इसकी स्पीड भी बता दूं, तो ये संभव नहीं है। आप एक ही समय में position को और momentum को फाइंड आउट नहीं कर सकते। आप, आप ऐसा सोचोगे कि मैं, चलो मान लो अगर आपने सोचा कि मैं position को फाइंड आउट कर लेता हूँ बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ, तो आपका momentum बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो दोनों चीज़ की एक्यूरेसी पॉसिबल नहीं है। एक समय पे दो नाव पे पैर रखोगे लुढ़क जाओगे, ठीक है। तो ये हाइजेनबर्ग की प्रिंसिपल था, right. So anything which is, uh, anything which is in motion is actually is what showing the momentum. जब जब हम momentum की बात करेंगे तो एक्चुअली में हम क्या बात कर रहे हैं कि वो मोशन में है पार्टिकल, ठीक है। अब जो Heisenberg uncertainty principle था, HUP, समझाने के लिए शॉर्ट में लिखा है, तीन चीज़ों से मिलके बना है। क्या क्या? Del, del x, del P, H upon four pi. Del x क्या है आपका? Uncertainty in position. Delta P क्या है? Uncertainty in momentum. और एच अपॉन फोर पाई में से एच क्या है आपका? प्लैंक्स कांस्टेंट, आपका सदाबहार दोस्त प्लैंक्स कांस्टेंट। तो ये तीनों मिलके फॉर्मूला क्या बना दिया हाइजेनबर्ग ने? उन्होंने बना दिया del x into del P is greater than और equal to H upon four pi. एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये, क्या? ग्रेटर देन और इक्वल टू। अगर आप इसको स्मॉलर देन कर दिए, अगर ये साइन ऐसा किसने बोला कि स्मॉलर देन या इक्वल टू पॉसिबल है, तो वो पॉसिबल नहीं हो सकता। इसको हम आगे कैलकुलेट करेंगे न्यूमेरिकल में, फिर आपको इसको प्रूफ के साथ दिखाएंगे, तब आपको समझ में आएगा, ठीक। So if delta x is small, that is the position of the particle is measured accurately, delta p would be larger, that is there would be a large uncertainty in its momentum. तो यहाँ पे कहना ये चाह रहे हैं हाइजेनबर्ग कि अगर आपने डेल्टा एक्स को मान लीजिए स्मॉल मानते हैं, बहुत ही माइक्रोस्कोपिक मान के हमने इसको निकाल फाइंड आउट करने की कोशिश की, मेजर करने की कोशिश की, तो उसको तो आप एक्यूरेटली निकाल लोगे, लेकिन तो फिर आपका जो डेल्टा पी है वो उसमें बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी आ जाएगी, उसमें एक्यूरेसी नहीं रहेगी, बिगड़ जाएगी, ठीक है। ठीक वही हाल है वाइसी वर्सा, अगर हम डेल्टा पी को बहुत ही स्मॉल मानते हैं और उसके पार्टिकल को मेजर करते हैं तो वो एक्यूरेट हो जाएगा और डेल्टा एक्स जो है वो बिगड़ जाएगा, क्योंकि उसकी वैल्यू जो है वो क्या आ जाएगी, बहुत ही ज़्यादा आ जाएगी, large. If the value is large it can not be considered significantly, ठीक है। So there would be a large uncertainty with regard to the position of the particle, ठीक। So therefore the position and velocity of an object cannot be simultaneously known with accuracy. इसीलिए आप position और velocity जो है किसी भी object की एक ही समय पर वो भी accurate नहीं निकाल सकते। अगर आप बोल रहे हो आपने निकाले हो, मतलब आप उल्लू बना रहे हो, ठीक है। It is not possible to measure simultaneously both the position and momentum of the microscopic particle with absolute accuracy. वही बात है, रिपीट हो रही है, कंफ्यूजन नहीं, right. Okay, so what what was the principle? The principle is for microscopic particle only, uh, sorry, the principle is valid for microscopic particle only, not for the macroscopic particle. ये प्रिंसिपल जो था हाइजेनबर्ग uncertainty principle, ये आपके जैसे लोगों के लिए, ये मेरे जैसे लोगों के लिए, अच्छे खासे खाते पीते घर के लोगों के लिए, किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट के लिए जिसको आप देख पा रहे हैं उसके लिए वैलिड नहीं है। So it is not valid for macroscopic particle, it is valid for the microscopic particle, मतलब जिसको आप देख नहीं सकते और जो किस में हो, मोशन में हो, सिर्फ उन्हीं के लिए ये वैलिड है, right. So if uncertainty, uncertainty principle is applied to a microscopic object like an electron, मान लो कि uncertainty principle apply कर रहे हैं हम किस पे, एक माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट पर। Please do note a point, मैं क्या बोल रही हूँ, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट पे, मान लीजिए वो इलेक्ट्रॉन है, तो हमने हाइजेनबर्ग का इक्वेशन लिए del x into del v is equals to h upon four pi m. इसी पे बेस्ड न्यूमेरिकल आते हैं बहुत सारे। तो एच की वैल्यू रख दी है भाई six point six two six into ten to the power minus thirty four K G metre square second inverse. और ठीक हमने क्या किए, इसकी वैल्यू को भी रख दिए यहाँ पर four into three point one four 3.14 क्या है, पाई की वैल्यू। या तो आप 3.14 रखिए, नहीं तो 22/7, दोनों सही है। मैथ्स में भी आप लोग सॉल्व करते हो, आते ही होगा आप लोग को। और यहाँ पे हमने क्या रख दिया, इलेक्ट्रॉन का मास रख दिए। इनको जब आपने कैलकुलेट किया तो ये तो ठीक है 5.78, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। इनटू ये चीज़ काम की है, ये क्या है, ten to the power minus five, stay connected here, ten to the power minus five बोल रहा है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखिए क्योंकि इसी से रिलेटेड अभी आगे बात होगी। ये हमने किसके लिए निकाले, ये हमने निकाले माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट, मतलब कि इलेक्ट्रॉन के लिए, ठीक। Suppose we consider to find the exact position of electron, अगर हमको इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन निकालना है, ठीक है, क्या निकालना है हमको, एग्जैक्ट पोजीशन निकालना है। इसके पहले हमने क्या निकालते, इसके पहले हमने निकालते प्रोडक्ट। प्रोडक्ट किसका, del x into del V का, तो जिसकी वैल्यू आई थी ten to the power minus five, ठीक है। अब हम बोल रहे हैं कि हमको अगर मान लो इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन निकालना है और हमने जो वैल्यू है वो ले ली approximately one into ten to the power ten metre, minus ten metre या वन एंगस्ट्रॉन्ग आप बोल सकते हो, ठीक है। उस वक्त जो डेल्टा वी होगा वो क्या होगा, तो डेल्टा वी क्या हो जाएगा, सेम वही फॉर्मूला लगा है यहाँ पर। इस फॉर्मूले में सिर्फ इतनी सा डिफरेंस है, आप कंफ्यूज ना, ना होए। हम यहाँ पे क्या फाइंड आउट कर रहे हैं, डेल्टा वी, बाकी सब क्या हो गया, ये इस साइड आ गया, मतलब ये फॉर्मूला कैसा बन गया आप देखो बता दे रही हूँ, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। Okay, now just see the formula. ये फॉर्मूला कैसा हो जाएगा, अब यहाँ पे हमको मान लो निकालना है तो डेल्टा वी के लिए, तो फॉर्मूला हो जाएगा H upon four pi M del x हो जाएगा, यही फॉर्मूला है, ठीक है। तो ये वाला जो आप देख रहे हो पूरा कैलकुलेशन, ये पिछला वाला कैलकुलेशन जिसमें हमने वैल्यू कितनी लिया है, टेन के ऊपर माइनस फाइव, ठीक। अब यही वैल्यू को यहाँ पुट कर दो, ये वैल्यू अभी आपने निकाले थे इलेक्ट्रॉन के लिए पीछे, किसका प्रोडक्ट निकालते हैं, डेल एक्स और डेल, डेल्टा वी का, तो यही वैल्यू को यहाँ अब इतना बड़ा सॉल्व करने से अच्छा हम तो इसको ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं पीछे, तो वैल्यू कितनी आई थी five point seven eight into ten to the power minus five upon ten to the power minus ten अब ले लेंगे, ठीक है। तो अब आपका कितना आ गया, five point seven eight into ten to the power five आ गया। भाई काफ़ी बड़ी वैल्यू आई है, छोटी मोटी वैल्यू नहीं आई है। कितनी आ गई, ten to the power five आ गई, जबकि इसके पहले वाला जो हमने किए थे ten to the power minus five आ रही थी, ठीक है, जो कि छोटी वैल्यू है, और ये ten to the power five है, मतलब it this is very large and significant, तो बहुत बड़ी वैल्यू है। कौन सी वैल्यू बड़ी है, ten to the power five है, ठीक है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, अब अगर हम दूसरे, दूसरी तरफ देखें, ये of course this is very large and is significant. So now let's consider कि अगर हम दूसरी तरफ से देखें कि if uncertainty is principle is applied to an object of mass ten to the power minus six K G. अब हम बोल रहे हैं कि अगर अनसर्टेनिटी, uncertainty principle ऐसे ऑब्जेक्ट पर अप्लाई हो रहा है जिसका मास जो है वो वन मिलीग्राम से ज़्यादा है, ठीक है, से वन मिलीग्राम से ज़्यादा ये वन मिलीग्राम तक है, तब उस वक्त जो वैल्यू है वो क्या होगी। तो ये हो गया formula del x into del V h upon four pi m. अब हम क्या निकाल रहे हैं, इन दोनों का प्रोडक्ट निकाल रहे हैं, ठीक है। पूरी पूरी वैल्यू इसमें उठा के हमने पुट कर दी। तो जब आपने इसे पूरी वैल्यू पुट कर दिए हो और यहाँ पे नीचे हमने ले लिए ten to the power minus six, ये माइनस यहाँ पे ऊपर चला गया, तो आपका आंसर कितना आ रहा है सॉल्व करने के बाद, आपका आंसर आ रहा है फाइव पॉइंट टू सेवन। देखो सॉल्व आपको यहाँ पे मैथमेटिकल करना है, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा फाइव पॉइंट टू सेवन। अगर आपको पावर को कैलकुलेट करने में कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप बहुत सिंपल है, जिसको बनता है तो ठीक है, जिसको नहीं बनता है, जैसे मान लो ten to the power minus six ऊपर है और नीचे लिखा है ten to the power minus five, तो जब ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा ten to the power minus six और ये क्या हो जाएगा टेन टू द पावर, अभी किस में है, माइनस में है, फिर किसमें हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके सॉल्व करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे कितना आ रहा है, ten to the power minus twenty nine. So the value of delta x, अब यहाँ ये जो निकला है ten to the power minus twenty nine, actually में क्या निकला है, ये product of delta x into delta V की वैल्यू निकली है। क्या निकली है, ten to the power minus twenty nine निकली है। तो the value of delta x in delta V for milligram size, और आप बोल सकते हो हैवियर ऑब्जेक्ट के लिए वो बहुत ही छोटी होती है, बहुत ही छोटी वैल्यू है। तो आप बोल सकते हो for for the particle of mass larger than one milligram, ऐसे पार्टिकल या ऐसे ऑब्जेक्ट जिनका मास वन मिलीग्राम से ज़्यादा है, जो अनसर्टेनिटी है विल बी स्टिल स्मॉल, तब भी वो क्या रहेगी, बहुत ही छोटी रहेगी। इसीलिए जो अनसर्टेनिटी है, ठीक, तो इसका तो कोई मतलब नहीं है, मतलब ten to the power minus twenty nine बहुत ही छोटा, बहुत ही छोटा, तो इसका यहाँ पे क्या है, कोई मतलब नहीं है हाइजेनबर्ग के अनुसार, ठीक है। और ten to the power five ये क्या है, बहुत ही बड़ा है, तो इसका भी कोई मतलब नहीं। तो यहाँ पे काम की वैल्यू क्या है, इलेक्ट्रॉन की, जहाँ पर आई थी ten to the power minus five, right. तो इतना छोटा चल जाता है, बहुत ही छोटा, बहुत ही छोटा नहीं चलता, ठीक है। बहुत ही छोटा मतलब उसकी जो ये जो पावर है उसको देख के आपको आंसर समझाना है। ये जो प्रोडक्ट आया है, product of delta x into delta V is very small, that is ten to the power minus twenty nine. इतना छोटा अगर आएगा प्रोडक्ट का अनसर्टिनिटी, इसको हम क्या बोलते हैं एक्चुअली में, delta x into delta V को हर जगह टर्म यूज हुआ होगा, प्रोडक्ट ऑफ अनसर्टिनिटी। तो ये जो प्रोडक्ट है अनसर्टिनिटी का, अगर वो इतना स्मॉल है तो फिर नेग्लिजिबल है, उसका कोई मतलब ही नहीं है उस वैल्यू का। Ten to the power minus twenty nine में तो ट्वेंटी नाइन जीरो लगाओगे आप, इतनी छोटी वैल्यू, ठीक है। So I hope the topic Heisenberg uncertainty principle is clear to you all. If you have any doubt regarding this, we'll discuss later.
So this value is extremely small, thus uncertainty of such values have no significance. कोई significance नहीं होता इतनी छोटी छोटी वैल्यूओं का, right. So I hope the topic is clear to you all. अब इस पे बेस्ड, Heisenberg पे बेस्ड और De Broglie पे बेस्ड मैं बहुत ही जल्दी अपलोड कर दूंगी न्यूमेरिकल। हम न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद I will take your test. Thank you so much, stay connected.